मुंबई की फेमस street food vada pav खाने में सच में बहुत टेस्टी लगता है, पर आप बहुत ही आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने इधर लिया है बेसन। लगभग डेढ़ कप करीब बेसन है इधर। आप अपना क्वांटिटी के हिसाब से बेसन ले सकते हैं। इसका कोई अलग से मेजरमेंट नहीं होता है। बड़े में जितना बेसन आपको चाहिए उतना आप बेसन ले सकते हैं। अब इसके अंदर मैंने ऐड किया है अजवाइन और बस थोड़ा सा हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स करना है। मैंने एक विस्कर ले लिया है, इसके मदद से अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और इसका एक घोल बनाना है। बहुत ज़्यादा पानी एक साथ ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके ही बनाना है, नहीं तो बेसन में क्या होता है ना, लम्स रह जाते हैं। तो सबसे पहले मैंने विस्कर से हल्का फुल्का मिला लिया है। इसके बाद हम डालेंगे हाथ, हाथ से अच्छे से फेंटेंगे। हाथ से मुझे फेंटना सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहे तो विस्कर से भी फेंट सकते हैं, पर हाथ से फेंटने से ज़्यादा अच्छा होते हैं। तो देखिए एकदम परफेक्ट मैंने इसे फेंट लिया है और ज़्यादा फेंटना नहीं है, बस पाँच मिनट तक अच्छे से फेंटा है मैंने। अब इसका कंसिस्टेंसी देखिए, ऐसे फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं और एकदम पानी जैसा पतला भी नहीं। अब इसे साइड करके रख देते हैं और रखने के बाद चलते हैं चटनी बनाने के प्रोसेस में। तो इधर मैंने धनिया पत्ती लिया है। धनिया पत्ती आप इसके साथ हल्का पुदीना के पत्ते भी डाल सकते हैं, पर मैंने इधर धनिया पत्ती का ही यूज़ किया है। इसी के साथ दो लहसुन के कलियाँ, थोड़ा सा अदरक और दो हरी मिर्च। जितना आप तीखा खाना पसंद करेंगे ना, उसी हिसाब से आप इसमें हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे बस थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं, बस थोड़ा सा पानी और इसका एक चटनी बना लेते हैं। और नमक जो है आप एक साथ भी डाल सकते हैं, पर मैं बाद में नमक मिलाऊंगी तो इसीलिए एक साथ मैंने डाला नहीं। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक इसमें ऐड करना है और इसे मिक्स करना है। आप चाहे तो हल्का नींबू का रस भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इसमें ऐड नहीं किया है। इधर मैंने लिया है हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। तो ढेर सारे मैंने हरी मिर्च लिया है और इसी के साथ ढेर सारे लहसुन भी लिए हैं और अदरक थोड़ा सा। आप जितना तीखा खाना पसंद करेंगे ना, उसी हिसाब से हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। ये जो बड़े के जो आलू, मतलब बड़े के जो आलू बनाएंगे, इसी के लिए मैं इसे रेडी कर रही हूँ। लहसुन थोड़ा ज़्यादा यूज़ करने से आलू में बहुत ज़्यादा टेस्ट होते हैं। बहुत ज़्यादा स्मूथ करके हमें ये अदरक लहसुन नहीं पीसना है, बस हल्का सा कोर्सली रहे ऐसे ही हमें पीसना है। आप चाहे तो इसे कूट भी सकते हैं, अच्छे से कूट लीजिए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं। अब कढ़ाई में मैंने डाला है तेल। इधर मैंने सरसों तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
ऑयल गर्म होते ही इसके अंदर मैंने ऐड किया है राई। एक चम्मच करीब राई मैंने ऐड किया है। अब ऐड किया है हल्दी पाउडर। अब इसमें ऐड कर देंगे कोर्सली पीसा हुआ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। ये जो आलू बनते हैं ना बड़े के, तो एकदम सिंपल बनते हैं, बहुत ज़्यादा ताम झाम इसमें बिल्कुल नहीं चाहिए। इसके अंदर ऐड किए हैं मैंने करी पत्ता। करी पत्ता से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और बस लो फ्लेम में एक मिनट तक इसे बस भूनना है, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, नहीं तो मसाला जल जाएंगे। और जैसे ये हल्का भुनना हो जाए ना, इसके अंदर ऐड करना है उबले हुए आलू और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और अच्छे से मिक्स करना है। आलू को इधर मैंने क्रश करके ऐड किया है, एकदम मैश करके ऐड नहीं कीजिए तो ही अच्छा है, टेस्ट अच्छा आता है। और एक से दो मिनट तक अच्छे से मीडियम फ्लेम में हमें भूनना है। और अब इसमें ऐड कर रही हूँ नींबू का रस। इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस होते हैं, अच्छा लगता है। और सबसे लास्ट में धनिया पत्ती, ढेर सारे धनिया पत्ती। और धनिया पत्ती ऐड करने के बाद मिक्स करना है और तुरंत गैस का फ्लेम बंद कर लेना है। इससे ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। तो देखिए आलू है बिल्कुल रेडी, इसे ठंडा करने के लिए मैंने छोड़ दिया है। अब बेसन में मिलाएंगे बेकिंग सोडा, जो मीठा सोडा होता है ना, बस वही। थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिला के अच्छे से मिक्स करना है और इसके अंदर ऐड करना है गर्मा गर्म ऑयल। बस एक टेबलस्पून भर के हमें ऑयल यूज़ करना है। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने जितना क्वांटिटी बेसन लिया है उसके लिए एक चम्मच सही है। तो अब गर्मा गर्म ऑयल में, मतलब ऑयल एकदम गर्म होना चाहिए। अब गर्मा गर्म ऑयल में ऐसे बेसन में हाथ को डिप करके ऐसे उंगली के मदद से बेसन के छोटे-छोटे बूंदी जैसे क्रिस्पी पकोड़ा बना लेना है। और ये किस लिए बना रहे हैं वो मैं बता रही हूँ। और इसे ना एकदम क्रिस्पी करके फ्राई करना है, एकदम क्रिस्पी। हल्का सा कलर आने से ही ये क्रिस्पी हो जाते हैं, क्योंकि इसमें मैंने बेकिंग सोडा मिलाया है। तो देखिए हल्का ब्राउन कलर इसमें आ चुके हैं। अब ज़्यादा देर इसे भून मतलब फ्राई नहीं करना है। चलिए ऑयल से निकाल लेते हैं। निकाल के कोई अलग बर्तन में रख देती हूँ। ऐसे ही दो तीन बार फ्राई करने से ही काफ़ी है, इससे ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है। तो चलिए फ्राई कर लेते हैं, इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो बूंदी फ्राई करने के बाद इधर मैंने लिया है हरी मिर्च। इसमें हल्का सा हमें चीरा लगा देना है कि नहीं तो ये ऑयल में जब जाएंगे ना तो एकदम से फटने लगेंगे, मतलब चटकने लगेंगे। तो और लहसुन जो है उसे भी हल्का सा फोड़ लेना है, नहीं तो ये भी बहुत ज़ोर ज़ोर से चटकते हैं। तो चलिए अब हरी मिर्च को फ्राई कर लेते हैं। ऐसे ऑयल में डीप करेंगे और थोड़ा सा निकाल लेंगे, ऐसे करके फ्राई करना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा फूटते हैं। इसे फ्राई करने में एकदम ज़्यादा टाइम नहीं लगता है।
देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, इससे ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करेंगे, बाद में ये सॉफ्ट हो जाएंगे अपने आप। अब चलिए लहसुन को फ्राई कर लेते हैं। Vada pav में जो है ना लहसुन छिलके छिलके के साथ ही बनाया जाता है। जो चटनी हम बनाएंगे ना लहसुन के, तो छिलके के साथ ही बनाए जाते हैं। आपको छिलके खाने में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इसे निकाल के भी फ्राई कर सकते हैं। अब मैंने कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। अब इसमें मैंने सूखी नारियल डाला है और इसी के साथ सूखी लाल मिर्च भी ऐड किया है। तो ढेर सारे सूखी लाल मिर्च मैंने ऐड कर लिया है क्योंकि ये चटनी जो बनते हैं ना, इसका कलर एकदम से रेड रहते हैं। आपको अगर ज़्यादा तीखा नहीं पसंद तो आप इसके बदले में कश्मीरी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अच्छे से हल्का ब्राउन करके हमें भून लेना है और जैसे ही भूनना हो जाए ना, इसके अंदर ऐड करना है हमें तिल। तिल को भी एक मिनट तक लो फ्लेम में अच्छे से भुनाई कर लेंगे। और तिल भूनते समय फ्लेम को रखेंगे बिल्कुल लो, कभी-कभी मीडियम कर सकते हैं, नहीं तो तिल भी बहुत ज़्यादा चटकते हैं। तो इसीलिए तिल भूनते समय हमें फ्लेम को लो ही रखना है। अब गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं। अब एक मिक्सिंग जार में ये भुने हुए लहसुन डाल देंगे और लहसुन के साथ डाल देंगे ये जो बूंदी जैसे जो पकोड़े मैंने बनाया था ना, उसे भी ऐड करना है इसमें। और इसी के साथ ऐड करना है भुना हुआ नारियल, तिल और सूखी लाल मिर्च। तो सारे इसमें ऐड कर लेते हैं और इसको ऐसे सूखा ही पीसना है, इसमें थोड़ा सा भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। ऐसे भी इसके अंदर ऑयल है, इसे ऐसे बना के छोड़ेंगे ना तो अपने आप ये मतलब खिली खिली बन जाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं ये चटनी। वो चटनी बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा क्योंकि वो चटनी से ही Vada pav में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब आलू से ऐसे छोटे छोटे बॉल जैसा बना लेना है, एकदम छोटे छोटे, बहुत बड़ा नहीं, क्योंकि पाव का जो ब्रेड होते हैं ना वो छोटे साइज़ के होते हैं। ज़्यादा बड़ा बना लीजिएगा तो उसके अंदर रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए छोटे छोटे बॉल्स बनाना है और उसे डीप करना है बेसन में, और बेसन में डीप करके गर्मा गर्म ऑयल में तुरंत छोड़ना है। मीडियम हॉट ऑयल में बिल्कुल नहीं छोड़िएगा, ऑयल को अच्छे से गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसको छोड़िएगा। क्योंकि बेसन का जो ची-, चीज़ हम बनाते हैं जैसे चॉप, बड़ा, तो इसे हमेशा ऑयल को अच्छे से हीट करके ही छोड़ना है। और अगर मैदे से आप कुछ बना रहे हैं तो उसी समय फॉलो किया जाता है, एकदम कम हीट ऑयल में हमें डालना है। तो मैदा धीरे-धीरे पकते हैं और बेसन तुरंत पक जाते हैं, तो इसीलिए गर्मा-गर्म ऑयल में हमें इसे छोड़ना है। और इसे तलने के लिए मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया है, बस वही ऑयल में मैं इसे फ्राई कर ले रही हूँ। आपको अगर ज़्यादा ऑयल में फ्राई करना है तो आप इसमें और थोड़ा सा ऑयल ऐड कर सकते हैं।
तो चलिए, बड़ा है बिल्कुल रेडी और एक बैच हम रेडी कर लेंगे। और ये बड़ा बनाने में ना आपको बिल्कुल समय नहीं लगेगा, तुरंत फटफट से ये फ्राई हो जाते हैं। जैसे ही इसमें गोल्डन ब्राउन खूबसूरत कलर आए ना, तब कढ़ाई से इसे निकाल लेना है। और इसमें मैंने मिक्स किया है बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा मिक्स करने से क्या होता है ना, बड़े जो है वो एकदम सुपर क्रिस्पी बनते हैं। थोड़ा सा ऑयल पीते हैं पर सुपर क्रिस्पी बनते हैं। आपको अगर सोडा नहीं पसंद तो आप सोडा को स्किप करके भी इसे बना सकते हैं। ऐसे नॉर्मली आप बड़ा बना के चटनी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। ये बड़ा ऐसे भी खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। मैं जब फ्राई कर रही हूँ ना तो अभी इसमें से दो गायब हो गया, क्योंकि घर में मेरे हस्बैंड और मेरी बेटी मतलब इसे फ्राई करते करते ही दो इसमें से ले लिए। तो बड़ा फ्राई मैंने कर लिया है, अब चलते हैं इसे बनाने। तो इसके लिए मैंने इधर पाव ले लिया है। पाव को ऐसे अलग-अलग कर लेना है। इसके बाद पाव को हम क्या करेंगे ना, कट कर लेंगे। नाइफ़ के मदद से पाव, पाव को ऐसे कट कर लेना है। तो देखिए कितने झटपट से ये बन जाते हैं। अगर इतना आ, इतने आसानी से घर में ही बन जाएंगे तो क्यों आप बाहर जाओगे खाने के लिए, घर में ही इसे बना लीजिए और आराम से फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। तो देखिए पाव में सबसे पहले मैंने लगाया है मीठा चटनी जो इमली से बनते हैं। वो मैं हमेशा घर में बना के रखती हूँ, क्योंकि ये चावल के साथ भी खाने में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। अब इसके ऊपर डालेंगे हरी चटनी। सारी चटनी को अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे लहसुन के लाल चटनी। इसको खाना बहुत ही अच्छा लगता है, इससे पाव में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसे ज़रूर से बनाइएगा दोस्तों। और इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने बूंदी रख दी, रख दिया है और इसके ऊपर रखना है बड़ा। अब फ्राई किया हुआ हरी मिर्च को सजाना है और पाव को बंद कर लेना है। इसे देखिए, देखने में भी खूबसूरत लग रहा है और जितना देखने में लग रहा है ना, इससे कई ज़्यादा इसे खाने में अच्छा लगेगा। तो फटाफट से और एक बनाना भी आपको दिखा देते हैं। आप बिल्कुल मत घबराइएगा इसे बनाते समय, आप अगर कभी नहीं बनाए हैं, और अगर बनाए हैं घर में तो आपको पता ही होगा कि घर पे बनाने से ये कितने टेस्टी बनते हैं। अभी हम लोग के इधर बीच-बीच में बारिश हो रहा है, तो ये बारिश के मौसम में खाने में सच में बहुत अच्छा लगता है। तो आपको ये vada pav की रेसिपी कैसा लगा है ज़रूर से कमेंट में बताइएगा दोस्तों। और आप कहाँ से देख रहे हैं ये भी कमेंट, कमेंट में ज़रूर से लिखिएगा, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। मुझे बहुत दूर से कोई देखते हैं ना तो मुझे जान के बहुत अच्छा लगता है। तो मुझे तो और बिल्कुल रहा नहीं जा रहा है, खा के आपको बताती हूँ कि कैसा बना है। आप भी ऐसे बनाइए और अपना फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। सही में बहुत अच्छा बना था। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।